हेलो बच्चों, तो कैसे हो आप लोग। मैं आज Exercise 12.3 का क्वेश्चन नंबर 16 कराने जा रहा हूँ, जो कि इस एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन है। तो आइए स्टार्ट करते हैं इस क्वेश्चन को। तो मैं पढ़ के सुना देता हूँ पहले question. Calculate the area of the design region figure number 12.34 जो कि आपके सामने है। The common between the two quadrant, दो quadrant है, एक ये वाला quadrant है, मैं नाम नेमिंग कर देता हूँ इस पर, ए बी और सी। एक A B A B D C A एक quadrant है और दूसरा quadrant है E E B F C, एक ये quadrant है। अब इन दो क्वाड्रेंटों का जो एरिया है वो क्या है, कॉमन है। तो आइए स्टार्ट करते हैं इस कॉमन एरिया को निकालने के लिए। तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, इसमें कंस्ट्रक्ट करूँगा। क्या कंस्ट्रक्ट करूँगा मैं, एक लाइन बनाऊँगा, ज्वाइन करूँगा लाइन बी सी, बिल्कुल स्ट्रेट बनानी है, मेरी थोड़ी सी टेढ़ी हो गई है, आपको बिल्कुल स्ट्रेट बनानी है। तो बी सी लाइन स्ट्रेट करने के बाद हमें मालूम है ये एक हमारा quadrant है, तो मैंने लिखा in quadrant A B D C, तो हमने लिया area of quadrant is equals to one upon four pi r square. One upon four pi r radius कितनी है, हमें क्वेश्चन में गिवन है, कितनी है, 8 सेंटीमीटर। तो सारे क्या होंगी, 8 8 सेंटीमीटर की होंगी, ठीक है। तो यहाँ पर हुआ 8 का स्क्वायर। आगे सॉल्व करेंगे हम, तो जब आगे सॉल्व करेंगे हम तो हमने लिखा one upon four into twenty two upon seven into eight into eight. Four के टेबल से two times, twenty two into two forty four into eight upon seven. अब क्या करना है, 8 का 4 से मल्टीप्लाई करना है, तो एट फोर जा थर्टी टू, थ्री कैरी, और एट फोर जा थर्टी टू और three thirty five upon seven centimetre square, ठीक है, upon seven equals to three fifty two upon seven centimetre square. अब इसके बाद क्या निकालना है हमें, area of this triangle A B C. तो एरिया ऑफ दिस ट्राइंगल तो हम निकालेंगे area of triangle, area of triangle is equals to half base into height. अब एक बात बताइए, बेस इसमें क्या है, बेस कितना है इसमें, 8 सेंटीमीटर, और हाइट भी कितनी होगी इसकी, 8 सेंटीमीटर, बिकॉज रेडियस है ये quadrant का, तो ये भी कितनी होगी, 8 सेंटीमीटर। आइए करते हैं, तो equals to one upon two eight into eight, eight से एट को 4 टाइम्स काटा, एट फोर जा थर्टी टू सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है।
तो इसके आने के बाद हमें इसके आगे क्या करना है, area of half shaded region निकालेंगे। तो एरिया ऑफ हाफ, तो निकालेंगे area of half shaded region. कैसे निकलेगा हमारा, जो हमने अभी quadrant निकाला है, हमने जो quadrant निकाला है यहाँ से, ये जो quadrant निकाला इसमें से इस ट्राइंगल को हम क्या कर देंगे, माइनस। तो आइए करते हैं, area of half shaded region निकलेगा बिकॉज ये वाला रीजन निकल पाएगा। उसके बाद देखिए ज़रा, इसके बाद हमारा ये रीजन निकलेगा, ये हाफ शेडेड रीजन निकलेगा, इसको डबल करेंगे तो पूरा निकलेगा। तो half shaded region is equals to 352 upon seven minus thirty two. जब मैंने इसको किया 352 upon seven minus upon seven minus thirty two, तो 32 का इसमें एलसीएम ले लिया मैंने। तो एलसीएम लेने के बाद जब मैंने किया तो 14 और 22, जब मैंने इसका एलसीएम लिया वो माइनस किया, तो जब मैंने three thirty, three fifty two और माइनस टू टू फोर को माइनस करेंगे, 352 माइनस टू टू फोर करेंगे तो कितना आएगा, 128 अपॉन सेवन सेंटीमीटर स्क्वायर। अब ये कितना आ गया, हाफ शेडेड रीजन। अब निकालना है हमें फुल शेडेड रीजन, तो निकालेंगे full shaded region is equals to 128 upon seven into two. जब मैंने इसको निकाला तो कितना आ गया, 256, देखिए 256 अपॉन सेवन सेंटीमीटर स्क्वायर आंसर। तो हमारी डिज़ाइन निकल कर आ गई जो कि दो कॉमन quadrant के बीच में थी। ठीक है, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिए और कोई भी प्रॉब्लम हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए।
पर नए हो तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन को ज़रूर हिट करें।